हेलो स्टूडेंट्स, मैं वैभव अपने channel Nib-N-Nob में आपका स्वागत करता हूं। ये channel टेंथ, इलेवेंथ और ट्वेल्थ क्लास के मैथ्स सब्जेक्ट के लिए डेडिकेटेड है। अगर आपको मेरा काम पसंद आए तो प्लीज़ वीडियोस को शेयर कीजिए, क्योंकि मेरा motto ही है QualityEducationSabkaAdhikar। और अगर आप पूरा syllabus cover करना चाहते हैं तो आप मेरे channel को सब्सक्राइब करके प्लेलिस्ट में जाके चैप्टर वाइज, क्लास वाइज सारे वीडियोस की प्लेलिस्ट चेक कर सकते हैं। और अब तो आप Nib-N-Nob को इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं। तो चलिए आज का लेक्चर शुरू करें।
स्टूडेंट्स, ApplicationsOfDerivatives की एक्सरसाइज 6.5 हम कर रहे थे सॉल्व, और क्वेश्चन नंबर 22 हमने कल किया था, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। आज हम एक और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लेने जा रहे हैं, question number 23। Prove that the volume of the largest cone that can be inscribed in a sphere of radius r is 8 by 27 of the volume of the sphere. अब इस क्वेश्चन को पहले हम समझते हैं। एक स्फीयर है, अब मैं उसको सर्कल के तौर पे ही शो कर सकता हूं, स्फीयर और सर्कल में तुम सब फर्क जानते ही हो। क्वेश्चन में कहा गया है कि इस स्फीयर का रेडियस है आर, जो कि फिक्स है, और इसमें बड़े से बड़ा कोन अगर इंस्क्राइब हो सकता है, मैं कोन इंस्क्राइब करता हूं, मैंने एक कोन इसमें इंस्क्राइब कर दिया। फिट कोन जो होता है वो इंस्क्राइब्ड कहा जाता है। एक कोन इंस्क्राइब, बड़े से बड़ा कोन, बड़े से बड़ा कोन मतलब बड़े से बड़ा वॉल्यूम, कि ज्यादा से ज्यादा वॉल्यूम वाला कोन उतना ही हो सकता है कि उसका वॉल्यूम मतलब कोन का वॉल्यूम स्फीयर के वॉल्यूम से 8 बाय 27 टाइम्स ही रहेगा। हमने ये साबित करना है। तो इसमें डायग्राम तो बनेगी ही। तो मैंने क्या किया कि इसकी हाइट वाली एक लाइन खींची और रेडियस वाली एक लाइन खींची। अब मैं जानता हूं कि क्योंकि कोन जो है वो स्फीयर के अंदर इंस्क्राइब्ड है, तो स्फीयर का जो सेंटर होगा वो इसी लाइन पर होगा, और ये सेंटर है तो यहां से लेके यहां तक ये कितना होगा, ये रेडियस है स्फीयर का, और यहां से लेके यहां तक भी रेडियस है स्फीयर का। तो रह क्या गया, ये डिस्टेंस और ये डिस्टेंस। तो इसको हम x मान लेते हैं और इसको हम y मान लेते हैं। ए बी सी, ये राइट एंगल ट्रायंगल है। देखो वॉल्यूम कैसे वेरी करेगा, अगर हम y को ज्यादा करेंगे तो ऑब्वियसली इसका बेस छोटा होता जाएगा, x छोटा होता जाएगा, और अगर हम x को बढ़ाएंगे तो y छोटा होता जाएगा। तो इसलिए वॉल्यूम ज्यादा से ज्यादा जो होगा वो 8 बाय 27 ही रहेगा। ये हमने साबित करना है और ये डायग्राम इस क्वेश्चन में जरूरी है।
तो अब इस क्वेश्चन को हम लिखना स्टार्ट करते हैं। डायग्राम तो हमने बना लिया। तो लेट, या पहले गिवन लिखते हैं। Given R is radius of sphere, sphere का रेडियस है कैपिटल आर। अब हम रेडियस इस कोन के बारे में बात करते हैं। Let x be the radius of cone, जैसा कि हमने शो किया, और हाइट कितनी हो गई कोन की, y plus r. Let y plus r be the height of cone. हमने ये मान लिया, हाइट ऑफ कोन मान ली और, अ, अ, रेडियस मान लिया, और रेडियस इस स्फीयर का तो गिवन ही है, आर फिक्स है। तो अब हमने वॉल्यूम की बात करनी है, वॉल्यूम ऑफ दिस कोन। लेकिन वॉल्यूम अगर कोन का हम करेंगे तो उसमें वाई और एक्स दोनों आएगा, तो हमें कोई ऐसी इक्वेशन बनानी पड़ेगी जो y को इन टर्म्स ऑफ x या x को in terms of y put करने में हमारी हेल्प करे। तो वो इक्वेशन क्या होगी, देखो सामने नजर आ रहा है ये triangle A B C, right angle triangle, और मैं जानता हूं कि राइट एंगल ट्रायंगल देखते ही कौन सी थ्योरम दिमाग में आती है, कौन सी थ्योरम? यस, पाइथागोरस थ्योरम। तो हमने कहना है, क्योंकि ये डायग्राम मैंने बना रखी है, इसका मैं यूज कर रहा हूं डायरेक्टली, इसलिए मैं डायरेक्ट कह सकता हूं कि triangle A B C is a right angled triangle, therefore by Pythagoras theorem x square plus y square is equal to r square. देखो ये दो साइड है ट्रायंगल की, इनके स्क्वायर का सम हाइपोटेन्यूज के स्क्वायर के सम के बराबर आएगा। इक्वेशन नंबर वन। तो ये हमारे पास इक्वेशन हो गई तैयार। अब हम वॉल्यूम की बात करेंगे। नाउ वॉल्यूम ऑफ कोन, इसको हमने करना है मैक्सिमाइज। तो वॉल्यूम को हमने वी से डिनोट किया। अब कोन का वॉल्यूम कितना होता है, one by three pi r square h, ये होता है। अब आर कितना है, एक्स, और एच कितना है, वाई प्लस आर. तो one by three pi x square r radius और हाइट वाई प्लस आर।
अब ये फ़ंक्शन तैयार हो गया जिसको डिफ्रेंशिएट करना है हमने एक बार, दो बार। लेकिन बात यह है कि ये x और y दो वेरिएबल्स में है, तो हमें इन दोनों में से किसी एक को गायब करना होगा यूजिंग इक्वेशन नंबर वन। तो बहुत इजीली हम एक्स स्क्वायर की वैल्यू यहाँ पुट कर सकते हैं, स्क्वायर रूट से बच सकते हैं। तो मैं एक्स स्क्वायर की वैल्यू यहाँ पुट कर रहा हूँ इक्वेशन नंबर वन से, which implies v is equal to pi by three, pi by three x square की वैल्यू क्या आएगी, r square minus y square into r plus y. मैंने y प्लस आर की जगह आर प्लस वाई लिख दिया। अब मैं ये ब्रैकेट खोल दूँगा ताकि डेरिवेटिव करते वक्त हमें बिल्कुल भी दिक्कत ना आए। V is equal to pi by three r cube plus r square y minus r y square minus y cube. देखो ये चार टर्म्स बन गई हमारी। अब ये जो हमारा वॉल्यूम फ़ंक्शन है जिसको मैक्सिमाइज करना है, मैक्सिमाइज क्यों करना है, एक बार फिर क्वेश्चन देख लो। Largest cone, largest cone volume wise, तो लार्जेस्ट कोन जो है वो हमें तभी पता चलेगा जब हम कोन के वॉल्यूम का फ़ंक्शन बनाकर उसको मैक्सिमाइज करके दिखाएँगे। तो ये हम फ़ंक्शन जो है हमारा वो बन गया सिंगल वेरिएबल y में। R तो कांस्टेंट है, जैसे पाई कांस्टेंट है, तो डिफरेंशिएट विद रिस्पेक्ट टू, बताओ, differentiate with respect to x नहीं होगा, यहाँ पे y होगा क्योंकि वेरिएबल y है। तो d v by d y is equal to pi by three तो कांस्टेंट है, मल्टीप्लाई में है, आर क्यूब भी कांस्टेंट है, डेरिवेटिव जीरो रह गया आर स्क्वायर क्योंकि y का derivative with respect to y one minus two r y, और ये कितना आ जाएगा minus three y square. Equation number two. फिर से डिफरेंशिएट करते हैं, again differentiate with respect to yes y, तो d two v by d y square is equal to pi by three r square का डेरिवेटिव अगेन जीरो क्योंकि आर तो कांस्टेंट है, यहाँ पे कितना रह गया minus two r minus six y. तो ये आ गया हमारे पास। इसको हम एक बार फिर ध्यान से लिख लेते हैं ताकि आगे चल के हमें दिक्कत कम हो। D two y by d y square is equal to minus common ले लेते हैं, माइनस टू भी कॉमन लिया जा सकता है, तो two pi by three r plus three y, equation number three. देखो माइनस भी कॉमन और टू भी कॉमन। अब ये सारा y तो पॉजिटिव क्वांटिटी है क्योंकि लेंथ है, तो ये नेगेटिव ही बनेगा क्योंकि यहाँ माइनस लगा हुआ है। तो ऑब्वियसली जब डबल डेरिवेटिव माइनस का बनेगा तो मैक्सिमा का क्वेश्चन है, ये यहीं से साबित हो रहा है। तो जब हम दो डेरिवेटिव कर चुकते हैं तो उसके बाद हम क्या कहते हैं, हम कहते हैं फॉर Critical points comma put dv by dy यानी single derivative is equal to zero. अब हमने इक्वेशन नंबर टू को यूज करके dv by dy zero के बराबर रखना है। तो मेरा ये पेज तो हो गया खत्म, मैं पेज पलटता हूं और फिर आगे चलते हैं। तो इक्वेशन नंबर टू का सहारा लेकर हम लिख सकते हैं r square minus two r y minus three y square is equal to zero from equation number two, क्योंकि पाई बाय थ्री तो डिवाइड में चला जाएगा, जीरो हो जाएगा। अब क्योंकि y हमारा वेरिएबल है इसलिए हम माइनस से मल्टीप्लाई करके y square को पॉजिटिव ले आते हैं। तो three y square plus two r y minus r square is equal to zero. अब हमने इसको करना है फैक्टराइज। वैसे तो तुम फैक्टराइज भी कर सकते हो और आर को कांस्टेंट मा-, ही मानना है हमने, और क्वाड्रेटिक फार्मूला भी इस्तेमाल कर सकते हो। क्वाड्रेटिक फार्मूला इस्तेमाल ना करके हम फैक्टराइज कर लेते हैं। देखो three into minus r minus three r square बनना चाहिए, ये टू are है तो कोई खास मुश्किल नहीं है। कैसे बनेगा देखो, plus three r y minus r y, three r minus r, मैंने टू are को क्या लिख लिया, थ्री आर माइनस आर, तो थ्री are और माइनस are, ये दो नंबर को मल्टीप्लाई करोगे तो यही आएगा, और एडअप करोगे तो टू are आएगा। Minus r square is equal to zero. अब इन दोनों में से three y common, y plus r minus r common, y plus r is equal to zero. तो वाई प्लस आर आ गया कॉमन और three y minus r is equal to zero. तो यहां से y की दो वैल्यूज आ गई, एक तो आर बाय थ्री इस ब्रैकेट से, कॉमा एक माइनस आर इस ब्रैकेट से। ऑब्वियसली माइनस आर तो हो ही नहीं सकता, क्यों? क्योंकि देखो y क्या है, लेंथ है, जब लेंथ है तो ये माइनस में कैसे हो सकती है? तो y is equal to r by three ही एक एक्सेप्टेबल क्रिटिकल पॉइंट बनता है हमारे पास। तो जब क्रिटिकल पॉइंट मिल गया है तो हम क्या कहेंगे, put y is equal to r by three in equation number three. तो d two v by d y square at y is equal to r by three is equal to minus two pi by three R plus three y था, तो थ्री वाई, थ्री वाई कितना आएगा, आर के बराबर ही आएगा। और ये ओवरऑल क्या है, नेगेटिव की क्वांटिटी है, तो हम ये चीज जरूर इंडिकेट करेंगे। D two v by d y square at y is equal to r by three is less than zero, ये चीज बहुत ज्यादा जरूरी है। तो therefore y is equal to r by three is the point of maxima, यानी कि कोन का वॉल्यूम मैक्सिमम होगा जब y की वैल्यू आर बाय थ्री होगी। तो जब ये हम यहां तक पहुंच जाते हैं तो मैं हमेशा पहले से बताता आ रहा हूं कि क्वेश्चन को एक बार फिर पढ़ो। क्वेश्चन में था कि prove that the volume of the largest cone, यानी कि वॉल्यूम फाइंड आउट करना है लार्जेस्ट कोन का, which can be inscribed in a sphere of radius r is eight by twenty seven of volume of the sphere. ये साबित करना है, यानी कि हमें सबसे पहले तो volume of the cone find out करना होगा। लार्जेस्ट कोन का तो पता चल ही गया, y को आर बाय थ्री पुट करेंगे तो वॉल्यूम ऑफ कोन पता करते हैं। चलो ये चीज हमें समझ में आ रही है, हम वो करते हैं पहले। तो उसके लिए हमें क्या चाहिए होगा, हमें, अ, y तो मिल गया, हमें x भी चाहिए होगा। x हमें मिलेगा इक्वेशन नंबर वन से। तो put this in equation number one, <coughs> x square plus r square by nine is equal to r square, x square plus y square is equal to r square. तो यहां से एक्स स्क्वायर की वैल्यू कितनी आ गई, eight by nine r square. देखो ये आर स्क्वायर बाय नाइन इधर जाएगा तो क्या बन जाएगा, r square minus r square by nine, तो इसे सॉल्व करोगे तो आएगा eight by nine r square. तो volume of largest cone comma v के पैर में मैंने मैक्स लगा दिया, pi by three r square मतलब एक्स रेडियस का square, eight r square by nine into y plus r था तो वाई कितना था, r by three plus r. ठीक है स्टूडेंट्स, थोड़ा सा यहां गड़बड़ हो गई, चलो। वी मैक्स, ये वी मैक्स मैं क्या कर रहा हूं, लार्जेस्ट कोन का वॉल्यूम है ये, इज इक्वल टू, देखो अब एट बाय ट्वेंटी सेवन को हम पहले ही बाहर निकाल लेते हैं क्योंकि एट बाय ट्वेंटी सेवन का आंकड़ा हमने करके दिखाना है। रह क्या गया बाकी, pi r square eight by nine into three तो इधर आ गया, ये r by three plus r कितना बना, फोर आर बाय थ्री, और इसको अगर मैं ढंग से लिखूं तो V max is equal to eight by twenty seven bracket start four by three pi r cube. ये हो गया देखो four by three pi r square into r. तो ये किसके वॉल्यूम का फॉर्मूला होता है भाई? ये तो स्फीयर के वॉल्यूम का फॉर्मूला है। तो हम कह सकते हैं therefore V max is equal to eight by twenty seven of volume of sphere. यही साबित करना था हमने और साबित हो गया। तो इस तरह से हमारा ये क्वेश्चन हो गया सॉल्व। एक बार फिर देख लो क्वेश्चन को, देखो ये क्वेश्चन है बड़ा इंपॉर्टेंट। क्वेश्चन क्या था कि prove that the volume of the largest cone that can be inscribed in the sphere of radius r is eight by twenty seven of the volume of the sphere. तो देखो eight by twenty seven of the volume of the sphere तो आ गया हमारे पास। मैक्सिमम जो वॉल्यूम होगा कोन का, यानी कि लार्जेस्ट कोन का वॉल्यूम कितना होगा, eight by twenty seven of volume of the sphere. तो इसका आउटकम क्या निकल रहा है, हमें और क्या-क्या समझ में आ रहा है इससे? इससे हमें यह समझ में आ रहा है कि कोई भी स्फीयर हो उसके अंदर इंस्क्राइब्ड कोन का वॉल्यूम अगर निकालना चाहें हम तो ज्यादा से ज्यादा हम उसका eight by twenty seventh part ही स्फीयर के वॉल्यूम का निकाल सकते हैं, इससे ज्यादा इंस्क्राइब्ड कोन नहीं निकाल सकता। ये सिद्ध कर दिया हमने। और ये एप्लीकेशन कई बार इंडस्ट्री में यूज होती है जहां पर भी कोन को हमने फेच आउट करना होता है स्फीयर में से। तो यहां पे ये क्वेश्चन हो गया खत्म। और I think, अ, एक मैं तुम्हें बताना चाहूंगा कि इस चैप्टर में से पांच टाइप के क्वेश्चन हैं। एक है विंडो वाला क्वेश्चन जो अभी तक I think मैंने कराया नहीं है, कराऊंगा, ये नोट कर लो स्टूडेंट्स। एक वायर वाला क्वेश्चन, एक ओपन बॉक्स वाला क्वेश्चन, ये मैं करा चुका हूं, ये मैं करा चुका हूं। ये तीन क्वेश्चन और कोन इन स्फीयर जो कि मैंने अभी कराया, और सिलेंडर इन स्फीयर ये भी मैंने अभी कराया, इसी वीडियो में यही है। तो एक विंडो वाला क्वेश्चन रह गया, एक सिलेंडर इन स्फीयर वाला क्वेश्चन रह गया। ये कितने क्वेश्चन बन गए, एक दो तीन चार पांच। तो ये पांच क्वेश्चन हैं जिसमें से कि एक सिक्स मार्क्स का पेपर में पक्का आता ही होता है बोर्ड के पेपर में हमेशा। इन पांच क्वेश्चनों को तैयार कर लो बस।
Window, wire, open box, wire और ओपन बॉक्स मैं करवा चुका हूं, विंडो का मैं करवा दूंगा। कोन इन स्फीयर मैंने करा दिया है और अगले वीडियो में मैं सिलेंडर इन स्फीयर कराऊंगा और उसके कितने टाइप के और क्वेश्चंस बन सकते हैं वो भी मैं तुम्हें बता दूंगा। तो इन क्वेश्चंस की प्रैक्टिस कर लो, वायर, ओपन बॉक्स और कोन इन स्फीयर, ये मैंने तुम्हें करा दिए हैं क्वेश्चन, और इनकी प्रैक्टिस करो। ये दो टाइप के मैं कराऊंगा और फिर तुम्हारे सिक्स मार्क्स जो हैं वो पक्के हो जाएंगे अगर तुमने ये क्वेश्चंस अच्छी तरह से प्रैक्टिस कर लिए। तो अब मैं वही एक रिक्वेस्ट करूंगा कि कमेंट में जाके मुझे one to five rating scale पर रेट ज़रूर करना। अगर तुम्हें समझ में आ गया सब कुछ जो मैं समझाना चाहता था तो फाइव, अगर तुम्हें कुछ भी समझ नहीं आया तो वन, इन बिटवीन तो टू, थ्री या फोर। और अगर कोई सजेशन है या मेरी कमी नज़र आती है तो वो कमेंट्स में ज़रूर लिखना। मैं पूरी कोशिश करूंगा कि उस कमी को मैं हटा सकूं अपने वीडियो से और तुमको मैं पूरी तरह से कोई भी जो क्वेश्चन है वो समझा सकूं, कंसेप्ट समझा सकूं, क्योंकि क्वालिटी एजुकेशन तो हम उसी को बोलते हैं जब सब कुछ समझ में आ जाए। और अगर तुम tuition से बचना चाहते हो, जो कि मैं हमेशा कहता हूं, tuition के पैसे और टाइम दोनों बचाना चाहते हो, तो मेरे channel को सब्सक्राइब करके प्लेलिस्ट में जाओ और चैप्टर वाइज सारी प्लेलिस्ट देख लो। और अगर तुम अपने किसी फ्रेंड का भला करना चाहते हो, वो tuition से बचे, तो इसको लाइक करके मेरी हौसला अफजाई तो कर ही देना, इस वीडियो को शेयर भी कर देना ताकि ये आगे तक पहुंचे। और क्योंकि सबका अधिकार है क्वालिटी एजुकेशन, तो ये सबको मिलना भी चाहिए। Mera motto भी है QualityEducationSabkaAdhikar। तो स्टूडेंट्स, इस क्वेश्चन को अच्छी तरह से समझ लो और इसकी प्रैक्टिस करो। अब हम मिलेंगे अगले वीडियो में, जहां पे मैं, अ, सिलेंडर इन स्फीयर और इसके और कितने वेरिएंट हो सकते हैं क्वेश्चंस के मैं कराऊंगा। Best of luck and thank you for watching.